तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो, एक अच्छा जेईई मेंस लेवल तक अच्छा प्रॉब्लम है, तो इसको हम लोग ट्राई करते हैं। कहता है four particle each of mass M, मतलब ये इसका भी मास एम है और इसका भी मास एम है, हर एक का मास कैपिटल एम है ऐसा बता रहे हैं। और ये एक सर्कल में रिवॉल्व कर रहे हैं जिसका रेडियस आर है, मतलब ये सर्कल का सेंटर है और इसकी रेडियस आर है। तो under the mutual gravitational attraction, तो find the speed of each particle. तो under the mutual gravitational attraction और ईच पार्टिकल की स्पीड निकालनी है। तो अब देखो, तो म्यूचुअल ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन लॉजिक क्या है भाई? लॉजिक अगर मैं कोई भी सर्कुलर मोशन का कोई भी प्रॉब्लम करता हूँ तो क्या कॉन्सेप्ट होता है? तो भाई अगर कोई भी पार्टिकल अगर सर्कल में चलता है यार, सिंपल सी बात है, अगर कोई पार्टिकल है जो सर्कल में मूव कर रहा है तो सेंटर की तरफ लगने वाले जो नेट रियल फोर्स है, नेट रियल फोर्स, वही net real force centripetal force provide करेगा M V square over radius of the circular path. तो ये लॉजिक है, मतलब अगर लगने वाला नेट फोर्स मैं निकाल लूँ, ठीक है, एक पार्टिकल पे, तो ये प्रॉब्लम क्या हो गया, हो जाएगा भाई। तो लगने वाला नेट फोर्स कैसे निकालोगे? तो चलो नेट फोर्स निकालने के लिए एक पार्टिकल पे ग्रेविटेशन ही तो लग रहा है, तो एक पार्टिकल को देखें कितने पार्टिकल अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो ये वाला जो पार्टिकल है इसको तुम देखोगे तो ये इधर अट्रैक्ट करेगा, इसका नाम रख देता हूँ मैं एम वन, ठीक है। इस वा-, इसी पार्टिकल को ऊपर भी अट्रैक्ट करेगा, इसका मैं नाम रख देता हूँ बच्चों एफ टू। इसी पार्टिकल को डायगनली ये भी तो अट्रैक्ट करेगा, तो इसका मैं नाम रख देता हूँ एफ थ्री। तो अब F one, F two, F three का जो नेट फोर्स है वही सेंटर की तरफ जा रहा होगा और वही सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा होगा। बात समझ में आ रहा है? तो इन तीनों का मुझे वैल्यू निकालना है। बाय डिफॉल्ट देख रहे हो एफ वन और एफ टू मैग्नीट्यूड में आपस में बराबर हैं और इनकी वैल्यू होगी जी एम कैपिटल एम और साइड स्क्वायर का साइड अब हमें निकालना पड़ेगा भाई। तो चलो निकाल ही लेते हैं भाई, ज़रूरत तो पड़ेगी तो निकाल ही लेते हैं। तो ये जो रेडियस आर था तो ये भी तो आर हो जाएगा, तो ये स्क्वायर की साइड कितनी आ जाएगी, तो ये आ जाएगी R square plus R square under root, ठीक है। तो ये आ जाएगा root two R, root two R मतलब ये वाला जो है 90 डिग्री पर ये है, तो 90 डिग्री पे है तो रूट टू आर, इसका मतलब ये हुआ कि रूट टू आर का स्क्वायर। तो एफ वन और एफ टू मैग्नीट्यूड में बराबर हो गए, उनकी वैल्यू आ जाएगी जी कैपिटल एम का स्क्वायर और ये आ जाएगा टू आर स्क्वायर। तो आई होप कि इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी ये समझने में।
तो तुम देखोगे ये वाली जो फोर्स है इसकी वैल्यू इतनी आ जाएगी। तो अगर ये इतना आ जाएगा तो अब हमें बचा एफ थ्री की वैल्यू निकालना। तो एफ थ्री किनके किनके बीच का अट्रैक्शन है देखो, तो ये, ये पूरा आर है तो ए भी आर है, तो ये पूरी की पूरी जो डायगोनल है स्क्वायर की वो पूरी टू आर हो गई, यहाँ से लेके यहाँ तक ये टू आर हो गया। तो, तो ये वाला जो ये और इसके बीच समझ रहे ना, डायगनली जो डायगनली अट्रैक्ट करें तो जी एम और एम और ये टू आर का स्क्वायर का डायगोनल का स्क्वायर, ठीक है। तो फाइनली आ जाएगा G M square is equal to four R square, ठीक है। ये अब ये एफ वन एफ टू और ये सारे निकल गए, अब इनका रिजल्टेंट निकालना हमें, तभी तो वेक्टर है ना भाई, तो रिजल्टेंट है तो नेट फोर्स कैसे निकलेगा। एक वेक्टर इधर जा रहा है जिसका नाम एफ वन है, एक 90 डिग्री पे जा रहा है जिसका नाम एफ टू है, तो इन दोनों का रिजल्टेंट कितना होगा, तो इन दोनों का रिजल्टेंट डायगनली सेंटर की तरफ आएगा और उसको मैं नाम रख देता हूँ एफ डैश। एफ डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एफ डैश की वैल्यू आ जाएगी F one square plus F two square under root, और F one F two magnitude में बराबर है तो रूट टू एफ वन, मतलब root two G capital M square over two R square, इसकी वैल्यू आ गई किसकी भाई, तो ये एफ डैश, इन दोनों का रिजल्टेंट, इसका और इसका रिजल्टेंट। और इधर ध्यान देना पहले से ही इधर जिधर एफ डैश आ रहा उधर पहले से ही एफ थ्री जा रहा था भाई, एफ थ्री पहले से ही उधर जा रहा था जिधर एफ डैश आ रहा है, तो एफ डैश जिधर आ रहा है उधर पहले से ही एफ थ्री जा रहा है, तो ये जो एफ डैश है और एफ थ्री है यही नेट सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेंगे, तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो net centripetal force F net की जो वैल्यू आ जाएगी mass M V square over radius of the circular path is equal to F three plus F dash. F dash की वैल्यू है root two times G M square over two R square plus F three की वैल्यू बोलो तो G M, G M square is equal to four R का स्क्वायर, तो ये एफ थ्री। अब इसी को कुछ नहीं करना, इसी को सॉल्व करके भी निकाल लोगे तो हमारा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो एम से एम कट गया, आर से आर कट गया, तो भी जो वी स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी जी एम और आर साइड में ले लो, और साइड में लेने के बाद इधर बना रूट टू अपान टू और इधर बना प्लस वन अपान फोर। तो दिस इज द, थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लो जैसा ये सोच रहे हैं, तो जी एम अपान आर देख लेना, जी एम अपान है four root two plus two is equal to four और मल्टीप्लाइड बाई टू मतलब एट, सब कुछ under root, that is basically speed भी। तो फाइनली इसको और सुंदर तरीके से लिखो, टू कॉमन ले लो तो G M is equal to two root two plus one और divided by two root two plus one और divided by four under root और आर से मल्टीप्लाई कर दो। This is the final solution. तो ये हमारा आ जाएगा, this is the final solution of this problem. तो आई होप कि आपको बेहतर तरीके से क्लियर होगा। बहुत ही अच्छा, कुछ नहीं है, ठीक है। लॉजिक ये है कि सर्कुलर मोशन का है, सर्कुलर मोशन पे net force toward the centre centripetal provide करता है, और नेट फोर्स कहाँ से आएगा, resultant of the gravitation. The concept is over. तो बच्चों इस चैनल से जुड़े रहो आप लोग, और आप लोगों का बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है, बहुत ज़्यादा सहयोग मिल रहा है, और मैं आपको बहुत तहे दिल से धन्यवाद बोलता हूँ। मेरे बहुत सारे बच्चे मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, उनको दिक्कत आता है तो हम लोग रिप्लाई ज़रूर करते हैं, और साथ साथ डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक किया करो, क्योंकि वहाँ अच्छे अच्छे लिंक्स तुम्हें मिल जाते हैं और बहुत सारे pdf फ्री मिल जाता है जो आपके काम आने वाला है। तो आपके प्यार और मतलब ऐसे ही प्यार बना के रखो, उसके लिए हम लोग आपको बहुत ज़्यादा धन्यवाद देता हूँ। Thanks for watching this video.